आज तुम देखना सिकारा, आज मेरा उस जंगल में कोई मुकाबला नहीं कर पाएगा, आज मैं उन सभी को खतम करूँगा, जिस जिसने सालों पहले मेरे साथ वो सब क्या था, अब उन सभी को मेरे साथ हुए एक एक जुल्म का बदला देना होगा रगु भाई, तुम्हारी बात तो सही है, आज तुम इतने सालों बात जंगल वापस आए हो, अब ऐसा क्या खास हो गया, जो तुम इतने एतमास से ये सब बोल रहे हो सालों पहले भी बगदीरा ने तुम्हारे साथ तुम्हारी कंजोरी का फायदा उठा कर ये सब क्या था और आज शिर्ट तुम अपनी मोत के मूँ में अपने आप चल कर आए हो मैं तो कहता हूँ भाई तुम वापस चले जाओ मैंने आज तक इस जंगल के सभी जानवरों में तुम्हारे लिए नफरत देखी है और आज जब वो तुम्हें इस जंगल में देखेंगे तो बगदीरा तुम्हारे साथ ना जाने क्या करेगा वो अब कुछ नहीं कर पाएगा अब मैं उसके हर वार के लिए तयार हूँ तब मैं कमजोर था लेकिन अब इस जंगल का कोई एक जानवर भी और खुद बगदीरा भी मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता अब उसे सालों पुरानी दुस्मनी के हर एक जुन का हिसाब देना होगा और मैं अपना हिसाब पूरा करूँगा आखिर कौन है ये शेर जो की बदले की आग मी बगदीरा शेर के जंगल के और बढ़ रहा है चलिए जानती हैं दरसल आज से सालों पहली रगु शेर एक बहुत ही कमजोर शेर था दरसल बच्पन में ही उसके माता पीता का ना जाने किसने कतल कर दिया था और वह बीचारा बच्पन में ही अकेला पड़ गया था और जब उसने अपने माता पीता की लाश को अपने सामनी देखा तो वो तो जैसे पागल हो गया था मा बाबा आपको क्या हो गया और ये खून मा मा उठे मा बाबा मैं आपके बिना कैसे रहूँगा वो दिन रगु की जिन्दगी का एक ब्लैक डे की जैसा था उस दिन के बाद रगु हर किसी से डरने लगा अब तो उसी शिकार करने से भी डर लगता था क्योंकि जब भी उसे खून दिखाई देता था तो वो बहुत डर जाता था और वहां से भाग जाता था खून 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 मुझे बचाओ कोई मुझे बचाओ खून खून अरे बुद्धु शेद क्या हुआ तीरा अब रोज का हो गया है ये तेरे माबाप को तो बगदीरा शेड ने पहुचा दिया उपर और अब तुने जंगल का सुकून बलबाद कर दिया है क्या मेरे माता पिता का कतल बगदीरा शेड नी क्या है मैं उसे नहीं छोड़ूँगा मैं आज इसे मार डालूँगा नहीं रगू तुम उसका कुछ नहीं बिगार सकते तुम उसके पास मत जाना वो पहुत खतरनाक है वो तुमें भी मार देगा गाएं उसे ये सब कहकर चली जाती है और रगू शेड बीना कुछ सोचे समझे बगदीरा शेड के पास अपनी माता पिता की मोत का बदला लीने चला जाता है और वहाँ जाकर वह बोलता है बगदीरा तुमने मेरे मा बाबा को मार कर अच्छा नहीं किया आज मैं भी तुमें मार डालूँगा और अपने मा बाबा की मोत का बदला पूरा करूँगा हाँ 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 तुम मुझे मारोगे मैं तुम्हें अभी बताता हूँ बगदीरा शेर पोहुत बेरहम शेर था और वहर रगु को एक पेड़ से लटका कर खूब मारता है और सभी जंगलवासी खड़े होकर ये सब तमासा देखती हैं रगु अब बिलकुल अद्मरा हो गया था और जंगल के सभी जानवर भी खड़े होकर सारा तमासा देख रहे थे और बगदीरा अपना काम करके वहाँ से चला गया था इसी बीच वहाँ सिकारा बाग आता है और जब सिकारा रगु को इस हालत में देखता है तो वह उसी उस भीड से निकाल कर लेकर जाता है और अपनी गुफा मिलाकर वह रगु का इलाज करता है दो-तीन दिन बीच जाते हैं और रगु अब कुछ-कुछ सिहत मंद होनी रगता है और शिकारा रगु से बोलता है रगु तुम्हें ये सब करने की क्या जरुरत थी? क्या तुम नहीं जानते? क्या तुम नहीं जानते? वो जालिम कितना बेरहम है वो तो आते जाते जानवरों को मार डालता है और तुमने तो फिर भी जाकर उसके जुर्म को ललका रहा था शुकर है तुम्हारी जान बच गई वरना वो तो तुम्हारी जान भी ले सकता था आज नहीं तो कल मैं उससे बदला जरूर पूरा करूँगा शिकारा पूल ही रह था कि तभी बगदीरा अपने सिपाही लेकर वहां पहुचता है और वह फिर से रगु को खूब बारते हैं और अब की बार बगदीरा रगु को जंगल से बाहार पिकवा देता है और उसी जंगल का रुखना करने के लिए भी चेतावनी देता है उनके चाने के बाद शिकारा चुपके से रगु के पास आता है और उसे एक खूफिया जगा पर ले जाकर उसका इलाज करता है अब शिकारा हर रोज सुभा रगु के पास जाता है और श्याम होने से पहले वह अपनी जंगल वापस आ जाता है क्योंकि उसे डर था कि कहीं बगदीरा को कुछ पता न चल जाए और वो उसे भी न मार डाले रगु भी अब कुछ-कुछ ठीक होने लगा था और वह कुछ-कुछ जंगल में भी घूमने लगा था दिन बीटे हैं और रगु अब थोड़ा बड़ा हो जाता है इसी बीच जब शिकारा रगु को छोड़कर जंगल वापस चला जाता है तो रगु जंगल में निकलता है और इधर उधर टेहलने लगता है तभी उसकी नजर एक पेड़ के नीचे से आती हुई एक रोसनी पर जाती है जब रगु उस रोसनी के पास जाता है तो वहाँ एक जादी ताज रखा हुआ था जो की हर एक सेकिंड में अपना रंग बदल रहा था वह रंगीन ताज जादी शक्तियों वाला था और उससे आवाज आती है क्या हुआ क्यों परेशान हो क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ अब रगु उस जादी ताज को अपनी सारी परेशानी बताता है और वह जादी ताज रगु को कुछ शक्तिया देता है जिससे उसका शरीर भी रंगीन बन जाता है और वह एक थाकतवर शेर बन जाता है सुबह होनी पर जब रगु उसके पास आता है तो वह उससे बिना कुछ पताए उसके साथ जंगल आ जाता है और आज रगु बगधिरा और जंगल वास्यों से अपनी सारे जुल्मों का हिसाब पूरा करने के लिए आया था करने के लिए मेरे पास आ गए उस दिन तो मैंने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया था सायद आज मैं खुद को ना रोक पाऊं इसलिए मैं कहता हूं चुपचाप यहां से चले जाओ वरना ऐसा नहों मैं फिर से तुम्हें जंगल के बीच में लटका कर मारूं रगु जब यह सुनता है तो बोलता है बूल जाओ वो दिन बगदीरा जब तुम मुझे पे हावी हुए थे आज ऐसा नहीं होगा और आज मैं तुम्हें पूरे जंगल के सामने खतम करूंगा और तुम्हारी लाश को जंगल के बीच में लटकाऊंगा जिससे जंगल वास्यों को भी पता चले कि किसी की कमजोरी का मजाग बनाने का क्या सिला होता है अब रगु अपना रूप बदलता है और बगदीरा पर हमला कर देता है रगु का यह रूप देखकर शिकारा और बगदीरा हैरान हो जाते हैं और रगु देखते ही देखते बगदीरा को जान से मार डालता है और अब वह उसकी लाश को ले जाकर जंगल के बीचों बीच लटका देता है और सभी जंगलवास्यों के सामने एलांग करता है कुछ दिनों पहले तुम जंगलवास्यों ने मेरा ऐसा ही तमासा बनाया था और आज देखो मैंने इस बगदीरा का क्या हशर किया है और उस दिन जंगल के किसी भी जानवर ने मेरा साथ नहीं दिया था जबकि मैं अपने हग पर था और ये बगदीरा मेरा मुजरिम था लेकिन देखो फुद्रत ने मेरा साथ दिया और मुझे इतनी ताकत दी कि मैं इसका मुकाबला कर सकूँ अगर उस दिन जंगल के किसी जानवर ने मेरा साथ दिया होता तो मैं इसे उसी दिन मोत के घाट उतार देता मैं चाहूँ तो मैं तुम सब को खतम कर सकता हूँ लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा मेरा मुझरिम बगदिरा था और मैंने उसे मार दिया और जाओ तुम्हें माफ किया यह सब बोलकर रघू और शिकारा वापस आते हैं और अब रघू शिकारा को सारी बात बताता है शिकारा ये सब सुनकर बहुत खुश होता है अगली सुवा होती है और जंगल की सभी जानवर रघू से माफी मांगने उसकी गुफा पर आते हैं सभी जानवर एक साथ रघू से माफी मांगते हैं और उसी जंगल का राजा बनने का बोलती है अब रघू सभी जंगल वास्यों को माफ कर देता है और चेंगल की राजगदी को संभाल कर चेंगल में खुशी खुशी रहनी लगता है इस कहानी से हमेशीख मिलती है हमी कभी किसी की कमजोरी का मजाख नहीं बनाना चाहिए वरना कुदरत बहुत बड़ी है जो की एक पल में कुछ भी बदल सकती है तो गाइस आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और एगर आपको इस्टोरी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चानल को भी सब्सक्राइब करनें थेंक यू भाई तुम मुझे कहा लेकर जा रही हो आगे तो बहुत अंदेरा है मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है मुझे बहुत ड़र लग रहा है भाई अरे तुम क्यों घबरा रही हो मैं हूं ना तुमारे साथ फिर तुम क्यों डर रही हो भाई मैं तो पिछे का रास्ता भी भूल गई हम कहां से होकर आए हैं अगर हम दोरुस घने अधिरे में अलग हो गए तो मैं कहां जाओंगी भाई आप पीछे वापस चले तभी देखती ही देखती उसका भाई ना जाने कहां गायब हो जाता है रिचा शेर्णी अपने भाई को यहां वहां देखती है लेकिन उसी दूर दूर तक बस अधिरा ही नजर आता है और पूरा जंगल सुनसान नजर आता है रिचा शेर्णी बिचारी अपने भाई को इधर उधर तलाश करती है मगर उसे कहीं भी वो नजर नहीं आता है और वो चलती चलती एक और भी सुनसान जगा में पहुँच जाती है वो जंगल पहुत ही घना और ड्रावना था उस जंगल सी हर तरफ सी कुछ अजीब सी आवाजे आ रही थी रिचा शेर्णी इन आवाजों को सुनकर और डर जाती है कौन है प्लीज मेरी कोई मदद करो मैं अपने भाई से बिछड गई हूँ प्लीज मेरी कोई मदद करो प्लीज तभी उस रास्ते से होती हुई एक शेर्णी वहाँ से गुजरती है वह शेर्णी रिचा को वहाँ देखकर रुख जाती है अरे बेटा तुम इतनी अंधेरी रात में यहां क्या कर रही हो क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकती हूँ शेर्णी आंटी मैं अपने भाई के साथ जंगल में आई थी मेरा भाई ना जाने कहाँ चला गया मैं अकेली रह गई मैं अपने भाई को ही ढूंड रही हूँ बेटा तुम एक काम करो अभी तुम मेरे साथ चलो और सुबहा मैं तुम्हें तुम्हारे जंगल छोड़ दूगी लेकिन शेर्णी आंटी मुझे तो अपने जंगल का रास्ता भी नहीं पता फिर मैं कैसे जंगल वापस जाओं मैं तो कभी इस रास्ते से नहीं गुजरी इसलिए मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है अच्छा चलो कोई नहीं तुम मेरे साथ चलो अब शेर्णी रिचा को अपने घर लेकर आती है रिचा शेर्णी जब सेर्णी की हवेली देखती है तो दंग रह जाती है वह शेर्णी सुन्दर्वन जंगल की महरानी थी और वो एक बहुत अमीर शेर्णी थी इतनी अलिशान हवेली को देखकर रिचा खुश होती है और वह बोलती है रानी शेर्णी क्या ये आपका घर है हाँ बेटा ये मेरा ही घर है लेकिन बदकिस्मती की बात है कि मैं इतने आलिशान हवेली में अकेली ही रहती हूं मेरी कोई संतान नहीं है बेटा अरे रानी शेर्णी आप ऐसा क्यों बोल रही है आपके पास इतनी धंदोलत है फिर भी आप उदास है मेरे पास देखो कुछ भी नहीं है और तो और मेरी माँ भी नहीं है मेरी माँ मेरे पैदा होने के कुछ घंटो बाद ही मर गी थी और कुछ दिन मेरे पितानी मेरा बहुत ख्यार लगखा और फिर एक दिन मेरे पितानी जंगल की एक शेर्णी से साधी कर ली मैं अपनी माँ को देखकर बहुत खुश थी लेकिन उनका बरताओ मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं है वो पूरा दिन मुस्स चंगल की काम करवाती है और बोलती है अगर तुमने अपने पिता को इस सब बताया तो मैं तुम्हें जान से मार दूँगी अगर मैंने कभी उन्हें मना किया तो वो मुझे खूब मारती है मेरे पिताजी पूरा दिन महनत करती है और शाम को आगर वो सो जाती है उन्हें कुछ भी नहीं पता मैं उस घर में एक एक पल कैसे गुजारती हूँ मेरी सोतेली मार मेरे साथ बहुत बुरा सुलूग करती है क्या वो तुम्हारे साथ ये सब करती है और वो तुम्हारा भाई जो तुम्हें जेंगल में छोड़ कर गया है वो तुम्हारा ख्याल नहीं रखता है मेरा सोतेला भाई रगू पहले तो मुझे थोड़ा बहुत प्यार करता भी था लेकिन मेरी मार ने उसे भी मेरे खिलाब कर दिया और वो कल रात शायर इसी लिए मुझे अधिरे जंगल में लेकर आया था कि वो मुझे अकेला छोड़ कर भाग जाए और मैं यूँ डर डर कर भटकती रहूँ अरे बेटा तुम ऐसा क्यों बोल लही हो तुम्हारे लिए मैं हूँ मेरी तो वैसी भी कोई संतार नहीं है आज से तुम मेरे साथ रहोगी और मेरे बाद मेरे खजानी और इस जंगल की वारिस बनोगी अब शेरणी रिचा शेरणी को अपने साथ ही अपनी हवेली में ही रख लेती है और वो उसी बिल्कूल अपनी बेटियों की तरह ही पालती है उधर जब गबर शेड को अपनी बेटी दिखाई नहीं देती है तो वह शेड़नी से पूसता है औरे शेड़नी रिचा कहा है वो मुझे रात में भी दिखाई नहीं दी और अब सुभा भी हो गई वो आखिर कहां गई हुई है शेड महराज मैं आपको क्या बताऊं रात मैंने आपको असलिए नहीं बताया था कि आप परेशान हो जाएंगे और आप पूरा दिन काम करने की बाद रात भर नहीं सो पाएंगे वो रिच्चा तो कल शाम ही ना जाने कहां गायब हो गई मैंने पूरा चंगल ढूडा लेकिन मुझे उसका कहीं पर भी पता नहीं चल सका और मुझे चंगल की एक गाये ने बताया कि उसने सुभा उसे बाला शेर आपके सबसे बड़े दुस्मन के साथ देखा था मुझे तो लगता है सायद वो उसी के साथ कहीं चली गई है सोच भी नहीं सकता था कि वो यह सब करेगी मैं उसे इस सब के लिए कभी माफ नहीं करूंगा गबर शेर जब उसकी बातों पर यकीन कर लेता है तो शेर्णी को सुकून मिल जाता है और वह मन ही मन बहुत खुश होती है दिन ऐसे ही भीतती है और गबर शेर के मन में रीचा शेर्णी के लिए नफरत बढ़ती ही जाती है उधर रीचा शेर्णी भी बड़ी हो जाती है और रानी शेर्णी उससे बिल्कुल अपनो जैसा प्यार देती है एक दिन वरंदावन जंगल से शेर्णी के लिए पैगाम आता है रानी शेर्णी वरंदावन जंगल में भुकमरी बढ़ती ही जा रही है वहां के राजा शेर्णी आपके लिए पैगाम भिजवाया है और आपसे मदद के लिए बोला है बाग ये सब बोलकर वहां से चला जाता है और रानी शेर्णी अपने खजाने से कुछ पैसे और अनाज की बोरिया भरवाती है और अपने मंतरी मानाव बागो और रिचा शेर्णी को लेकर व्रंदावन जंगल की ओर निकलती है कुछ देर तक चलने के बाद वो सब ही ब्रंदावन जंगल पहुंचते हैं रिचा शेर्णी जब उस जंगल में जाती है तो उसे वो जंगल को जाना पहचाना लगता है और वहां शेर्णी से बोलती है शेर्णी मा हम कहां जा रही है मुझे ऐसा लग रहा है शायद मैं पहले भी इस जंगल में आई हूँ शायद बेटा तुम आई हो इसलिए तुम ही ये सब लग रहा है अभी चलो आगे चल कर देखते हैं अब कुछ दूर चलने पर रानी शेर्णी गपर शेर की गुफा के पास पहुंसती है रिचा शेर्णी जब अपने पिता को इतने सालों के बाद देखती है तो उसकी आँखे नम हो जाती है रिचा तुम तुम्हारी हिम्मत कैसे हो इस जंगल में आने की चली जाओ यहां से सालों पहले तुम मेरे दुस्मन के साथ मुख काला करके चली गई थी फिर आज वापस क्यों आई हो रिचा जब अपने पिता की ये सब बाते सुनती है तो उसी कुछ में समझ नहीं आता है पिता जी आप ये सब क्या बोल लही है तब ही शेर्णी और उसका बेटा भी वहाँ जाती है और वह रिचा को देखकर दंग रह जाती है और बोलती है तुम अब यहाँ क्या लेना आई हो चली जाओ हमारे सामने से तुमने हमारा मान और भरोसा तोड़ा है रानी शेर्णी जब ये सब बक्वास सुनती है तो वह बोल पड़ती है ये सब क्या बोल लही हो तुम और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी के बारे में ये सब बोलने की शेर्णी मा आप चुप हो जाएं यही मेरा वो परिवार है जिसने मुझसे पीछा चुडाने के लिए मुझे अंधिरी में छोड़ दिया था और वो तो मेरी किश्मत अच्छी थी जो मुझे आप मिल गई वरना आज ना जाने में कहा होती और ये अब अपनी कर्टूतों को छुपाने के लिए मुझे पर इल्जाम लगा रही है गबर शेर्ट ये सब सुनकर हैरान होता है और बोलता है ये क्या बोल रही हो तुम तुम हमें छोड़ कर गई थी वो भी हमारे दुस्मन के साथ हमने तुम्हें कभी नहीं छोड़ा भला कोई बाप अपनी बेटी को छोड़ सकता है आपने सही कहा शेर महराज लेकिन आपने नहीं बलकि आपकी पत्नी ने इसे पराया किया था अब रानी शेर्णी शेर को उस दिन घटी सारी घटना की सचाई बताती है गबरशेर जब अपनी पत्नी और बेटी का सत सुनता है तो वह तो कुछ देर तक विश्वास ही नहीं कर पाता है गबरशेर महराज यही सब सच है आपने अपनी हीरे जैसी बेटी को खोया था और मुझे जब यह मिली तो मैं तो धन्नी हो गई हाँ पिता जी जब भाई मुझे चंगल छोड़ कर चले आये थे तो यही मुझे वहाँ से लेकर गई थी और मुझे बिलकुल अपनी संतान की तरह पाला है इन्होंने मैं इनका इहसान कभी भी नहीं भूल सकती रिचा शेडनी अपने बाबा और रानी शेडनी के साथ मिलकर खुशी- खुशी जंगल में रहनी लगक्ती है कुछ दिन बीतने पर रानी शेडनी जंगल का Bendcom कεςानी को सुफ़् ने को सूब देती जरूर करने थेंक्यू गदार दोस्तरी की शेर के खजाने की चोरी और दो शेर भाई भाई पिताजी ने बोला है कि जल्दी हमें जंगल से लोटना है लेकिन ये तो बारिश पहुत तेज शुरू हो गई है मैं तो कहता हूं जंगल वापस चलते हैं भाई अरे धुरू भाई अब तो थोड़ी ही दूर का सफर बचा है और जल्दी हम पहाडी पर पहुच जाएंगे मैं तो कहता हूं चलते हैं और पिताजी का बताया हुआ काम करके जल्दी से वापस आते हैं रगू और धुरू दोनों भाई नदी का रास्ता पार करते हुई एक खजानी की गुपा के पास पहुचते हैं और भाई यह क्या गूपा तो खाली है सारा खजाना कहां गया मैं क्या बताओं कहां गया मैं भी अभी तुभारे सासाता हुँ चलतों जल्दी से जाकर पिताजी को इसकी खबर देते हैं भाई अब वो दोनों भाई तीज बारिस से जूझते हुई अ उस गुफा के बारे में हम तीरों के अलावा किसी को भी नहीं पता था फिर ऐसा कैसे हो सकता है बल्विंदर शेर ये सब सुनकर बहुत परिशान था और वो वापस सी उस गुफा के पास जाता है और वहाँ जाकर वो भी गुफा को खाली ही पाता है ये क्या हो गया मैं तो बर्बाद हो गया मेरी बर्सों की कमाई हुए संपत्ती एक पल में चली गई अब बल्विंदर शेर निरास होकर जंगल में आता है तभी तीज आनी तूफान के चलती एक पेट तूटकर राजा शेर के उपर गिरता है जिसके नीचे राजा मेरी मदद करो उसी समय बाला बाग भी 30 बारिस्ते बसता हुआ वहाँ से भागता हुआ चला जा रहा था बाला बाग जब राजा शेर को वहाँ पेड़ से दबा देखता है तो वह उसी दोड़कर उस पेड़ के नीजे से बहार निकालता है और उससे लेकर एक शुरपसित जगा पर पहुंसता है सुबह होती है और राजा बलविंदर शेड भी होस में आ जाता है अब राजा बलविंदर शेड बाला बाग से बोलता है तुम्हारा बहुत शुक्रिया बाला बाग अगर कल तुम ना आते तो शायद आज मैं जिन्दा भी ना बच पाता तुम मेरे लिए एक भगवान का अवतार बनकर आये हो और तुमने मेरी जान बचाई मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलकर मेरी हवेली में रहो और मेरे सच्चे मित्र बनकर हमेशा मेरा साथ निभाओ अब राजा बलविंदर शेट बाला बाग को लेकर अपनी गुफा में आता है और अपने बेटों को आकर सारी बात बताता है अब पिता जी हम कल से कितने परेशान थे और हमने आपको कहा कहा नहीं डूंडा शुक्रिया बाग अंकल आपने हमारी मदद की और हमारे पिता की जान बचाई अरे बेटा ऐसा क्यों बोल रहे हो ये तो मेरा फर्ज था और ये सम्म मैं कर सकता था इसलिए मैंने कर दिया इसमें शुक्रिया की क्या बात है दुरुव और रगु बेटा मैं तुमें बताना भी बूल गया आज से बाग अंकल हमारे साथ ही रहेंगे जैसे इन्होंने हमारी मदद की हमारा भी ये फर्ज बनता है कि हम भी इनके लिए कुछ ना कुछ करें इसलिए मुझे ये सब ठीक लगा और मैंने बाला भाग को हमारे साथ रहने को बोल दिया ठीक है पिता जी आपने बहुत अच्छा किया अब बाला भाग राजा बलविंदर शेर का मंत्री बनकर उनके साथ ही हवेली में रहनी लगता है अगली सुभा होती है और बाला भाग राजा बलविंदर शेर से बोलता है महराज मैं आपको कल से देख रहा हूँ आप मुझे कुछ परेशान लग रहे हैं क्या बात है आकिर आप मुझे बता सकते हैं महराज बाग भाई क्या बताओ मैं तुम्हें मेरी बर्ट्सों की मैनत को किसी ने एक पल में ही खाली कर दिया और मैं कुछ भी नहीं कर पाया क्या महराज आप क्या बोल रहे हैं आप मुझे खुल कर बताएं अब बाला भाई ना जाने किसने मेरा सारा खजाना लूट लिया और मैं सोच सोच का परेशान हूँ कि आखिर ये सब मेरे साथ कौन कर सकता है लेकिन मेरी कुछ भी समझ नहीं आ रहा है महराज कहीं आपका कोई दुस्मन तो नहीं मुझे तो लगता है कि उसी ने ये सब करा होगा अब राजा बलविंदर शेर अपनी सालों पुरानी दुश्मन याद करता है और वह बाला बाग को उसके बारे में बताता है और से दस साल पहले मेरा एक जगड़ा हुआ था वो भी मेरे सच्चे मित्र से तब भी मैं ऐसे ही बदरीपुर जंगल का राजा था और मेरा एक बाग दोस्त था मन में लाल अचा गया और उसने मुझसे बोला बलविंदर भाई कल मैं गोदावर जंगल गया था और वहां की राजा शेर ने आपके लिए पैगाम भिजवाया है और उन्होंने आपको खाने के लिए आमंतरित किया है शायद उन्हें आपसे कोई जरूरी बात करनी है लेकिन बदरी भाई मैं कैसे जा सकता हूँ शेर नी मा बनने वाली है और उसे किसी भी टाइम मेरी जरूरत पढ़ सकती है फिर मैं कैसे जाऊँ तुम जाकर अपने आपसे पता कराओ बलविंदर मेरे दोस्त मैंने राजा शेर को पहले ये सब बोल दिया था लेकिन उन्होंने मुझे बताने से मना कर दिया और उन्होंने आपको ही बुलाया है और तुम रानी शेर्णी की फिकर क्यों करते हो उनके लिए मैं हूँ तब तक उनका मैं खयार लखूँगा ऐसा कहने पर मैं वहाँ से चला गया उसी रात शेर्णी भी मा बन गई और उसने दो बेटों को जनम दिया लेकिन इसी बीच उस बदरी ने शेर्णी को मार दिया जब मुझे पता चला कि शेर्णी का कातिल कोई और नहीं खुद मेरा दोस्त है तो मैंने उसे भी मार ना चाहा लेकिन मेरी दोस्ती फिर बीच में आ गई और मैं उसे मार नहीं पाया और मैंने अपने दुस्मन को ऐसे ही खुला छोड़ दिया और अपने जंगल से बाहर कर दिया लेकिन उसने ही मेरी पीठ में चूरा गोब दिया था बाला बाग जब यह सब सुनता है तो वो बिना कुछ बोले जंगल में चला चाता है और पूरा दिन वो परेशानी में इधर उधर भटकता है अगली सुबा होती है और बाला बाग फिर से राजा बलविंदर शेड के पास जाता है और उसी जाकर बोलता है मुझे माफ कर दो मेरे दोस्त मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया यह सब बोलकर बाला बाग अपनी असली रूप में आता है असल मी बाला बाग एक दूसरी खाल पहन कर राजा बलविंदर शेड के पास आया था और अपकी बार उसका फ्लैन था शेड के पूरे परिवार को खतम करकी उस पूरे चेंगल पर और उसकी हवेली पर राज करने का और इसे कोशिश में उसने राजा बलविंदर शेड का सारा खजाना भी चुराया था असल में वो ही उस खजाने का लुटेरा था तुम अब फिर से मेरे साथ एक बड़ा धोका करने वाले थे तुम कभी नहीं सुधर सकते मैंने सोचा था कि तुम अब सुधर गए होंगे लेकिन तुम्हारे मन में अभी भी नफरत भरी थी बलविंदर मेरे भाई मुझे माफ कर दो मैंने ये सब जानबूच कर नहीं किया असल में ये सब मुझसे करवाया गया और मुझे तुम्हारे खिलाव भड़काया गया अदर असल जिस दिन तुम गोदावर जंगल गए थे उससे एक दिन पहले मैं चीतों की पहाड़ी गया था वहां के चीते सरदार ने मुझे बताया था अरे बदरी तुम आज मेरे पास खेर तो है मैंने सुना है तुम दोस्ती पूरे मन से निभा रहे हो हाँ यार मेरा दोस्त है इस काबिल तो फिर क्यों न निभाओं अरे तुमें ये गलत फैमी है कल मैंने उसकी बाते सुननी थी और वो रानी शेर्णी को बोल रहा था कि वो तुम्हें जल्दी मार कर अपनी रास्ते से हटा देगा और फिर पूरे जंगल पर अकेला हुकूमत करेगा ये सब सुनकर मुझे गुशा आ गया था मुझे लगा कि तुम सच में मुझे मारने वाले हो और जब कल मैंने तुम्हारी बाते सुनी तो मेरा दिल भर आया और मुझे एहसास हुआ कि मैंने अपने हीरे जैसे दोस्त को गलत समझ लिया था मुझे माफ कर दो शेर दोस्त बलविंदर शेर जब उन चीतों की चालाकी सुनता है तो वहाँ बदरी को लेकर उनके पास जाता है जब चीती उन दोनों को एक साथ देखती हैं तो घबराच आती हैं और वहाँ से भाग नहीं लगती है अरे रुको रुको इतनी जल्दी भी क्या है अभी तो हम आए हैं तुम्हें क्या लगा तुम अपली चालाकी सिर्फ जंगल पर हुकूमत कर लोगे मैंने तुम्हें उस दिन भी वोण किया था जब तुमने मेरे वेटों को मारने की कोशिश की थी और तब तो तुम बच गए थे लेकिन आज नहीं बच पाओगे क्या इन्होंने इतनी बड़ी हरकत भी की आज तुम नहीं बचोगे मैं तुम्हें मार डालूँगा अब वो दोनों मिलकर उन सभी को मार डालते हैं और अपनी बीच से असल दुस्मनी की दिवार को खतम करते हैं और फिर से अपनी जंगल वापस आते हैं और फिर से सभी जंगल वास्यों के सामने अपनी फिर से एक साथ होने का एलान करते हैं अब गबबर शेर के दोनों बेटे भी बहुत खुश थे और सभी जंगलवासी उन दोनों को फिर से जंगल का राजा शुकार करती है और राजा बलविंदर शेड का सारा खजाना भी वापस आ जाता है और वो सभी फिर से खुशी खुशी रहने लगती है शीक इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि अगर दोस्ती सच्ची और साफ मन सी निभाई जाए तो उसे कोई नहीं तोड़ सकता है और दोस्ती एक ऐसा अटूर प्रिस्ता होता है जो अपनी सच्चे दोस्त के लिए कुछ भी कर गुजरता है तो आपको एक कहानी कैसी लगी? हमें कोमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको एक कहानी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करनें थेंक यू